प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम ई को अ कब पढ़ते हैं इसे समझेंगे। इस इस से पहली वाली वीडियो में हमने समझा था ई को ए कब पढ़ते हैं और इस वीडियो में हम ई को ओ कब पढ़ते हैं इसे समझेंगे। देखिए, समझते हैं, अगर इंग्लिश अल्फ़ाबेट के व्यंजन और फिर इंग्लिश अल्फ़ाबेट का व्यंजन हो, उसके बाद ई आर हो, फिर से व्यंजन हो, तो वहाँ पर हम ई को ओ पढ़ेंगे। देखिए, इसे समझते हैं। देखिए, इंग्लिश अल्फ़ाबेट का व्यंजन वी, फिर ई आर आना चाहिए। देखिए, इंग्लिश अल्फ़ाबेट का व्यंजन, फिर ई आर आना चाहिए, फिर इंग्लिश अल्फ़ाबेट का व्यंजन आना चाहिए। देखिए, पहला शब्द है व्यंजन, फिर ई आर है, फिर व्यंजन, तो तो यहाँ पर हम ई को ओ पढ़ेंगे, इसलिए हम इसे कहते हैं वर्ब, वर्ब, वर्ब। तो यहाँ पर वो में ओ का उच्चारण हो रहा है। एक और शब्द लेते हैं, देखिए एच ई फिर आर डी अर्थात हर्ड। यहाँ पर ह में ओ का उच्चारण हो रहा है। आपको यह समझ आ गया होगा। अब हम इसके ही दूसरे नियम पर चलते हैं। देखिए, इसका दूसरा नियम है शब्द के अंत में E L, E N, E N T, E R साथ में आए, वहाँ पर हम ई को ओ ही पढ़ेंगे। जैसा हम यहाँ पढ़ रहे थे, यहाँ भी आपको दोनों नियम याद करने हैं और यहाँ भी हम ओ पढ़ेंगे। जब शब्द के अंत में E L, E N, E N T, E R साथ में आए तो वहाँ पर ई को ओ पढ़ते हैं। उदाहरण के लिए देखते हैं हम poster, P O S T E R. देखिए, शब्द के अंत में ई आर, ई आर साथ में है, तो यहाँ पर हम इसे पढ़ेंगे तब पोस्टर। देखिए, ट में ओ का उच्चारण है। एक और शब्द लेते हैं देखिए R I V E R river, अर्थात शब्द के अंत में ई आर है तो हम इसे पढ़ रहे हैं रिवर। वो में ओ का उच्चारण है। एक और शब्द लेते हैं, देखिए T O K E N token, इसे हम टोकन पढ़ते हैं, टोकन नहीं टोकन। शब्द के अंत में ई एन, तो यहाँ पर ई एन है तो हम इसे पढ़ेंगे टोकन। तो यहाँ भी क में ओ का उच्चारण है, क में ओ का उच्चारण है। आपको यह नियम समझ आ गया होगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.